हेलो गाइस, वेलकम बैक टो माई यूटूब चैनल, अगर आप हमारे इस चैनल पर नए हैं, तो वीडियो की भावना में खोने से पहले मारे इस चैनल को सब्क्राइब कर ले और बेल आइकन प्रेस कर दे, आज का हमारा टॉपिक है एसिन पेंट रॉयल, रॉयल पेंट कैसे करते हैं, और आप इस पेंट को किन दिवारों पे कर सकते हैं, एलमोन डिश्टमपर हुआ है, आप तो भी कर सकते हैं, या फिर आपका सेम क्वाल्टी का पेंट हुआ है, तो भी कर सकते हैं, और इसको कैसे कर सकते हैं, ये सारी जानकारी आपको step by step हम इस वीडियो के अंद बताने वाले हैं फ्रेंट सबसे पहला प्रोसेस ये है कि आपकी दीवार पर कोई भी पेंट हो चाए एलमोन डिश्टम पर हो या फिर प्रीमियम हो या फिर किसी भी क्वालिटी का पेंट हो आप उस पर रॉयल पेंट करना चाहते हैं तो इस वीडियो को जरूर देखना सबसे पहला काम आपका ये है जो भी पेंट आपकी दीवार पर हो रखा है पहले से पुरानी दीवार पर जो भी पेंट आपके हो रखा है आप उसको अच्छे से चेक कर लें कहीं पर पपड़ी निकल रहा हो या आपका पेंट डैमेज हुआ हो आपका निकल रहा हो उससे वंसकता पड़ती है, इसको रिपेर करने के लिए आपको वाल पुट्टी और प्योपी आप दोनों को यूज करके आप बराबर-बराबर मिक्स करके इसका रिपेर कर सकते हैं, इस paint को अगर royal paint आप कर सकते हैं, अगर आपका दिवार पर royal हुआ है, तो आप direct भी लगा सकते हैं, और बहुत ज़्यादा repair है, तो आपको बीच में primer लगाना पड़ेगा, यदि आपकी दिवार पर पहले से almond distemper हो रखा है, और आपकी दिवार smooth है, तो आप primer लगा कर direct आप royal paint लगा सकते हैं, या फिर आपका almond distemper है, और दिवार भी खराब है, उबर खाबड है, तो फिर आप direct नहीं लगाएं, कोशिस करें आप पूरी दिवार पर wall putty कराने को, wall putty करने से फाइदा ये होता है, आपकी दिवार smooth हो जाती है, जब दिवार smooth हो जाती है, तो आपका paint जो royal है, ये आपका बहुत ही अच्छे से खिल के दिखाई देता है, इसलिए wall putty करने के जरूरत परती है, friend, यहाँ पर हम आपको बताने वाले हैं, हमारी जो दिवार है, बिल्कुल smooth है, सिर्फ इस पर कहीं कहीं से गड़े हो रखें, हमने इसी का repair करना है, so friend, आगे आपको क्या करना है, जब आपकी wall putty सूख जाए, इससे 3-4 घंटे सूखने का मौका दें, इसके बाद friend, इस पर 320 नंबर या 220 नंबर रेगमार से आप इसकी sending कर दें, अच्छे से घिसाई कर दें, घिसाई friend, इसकी इतनी करनी है, जो भी over है, जो भी over P.O.P. दीवार पर लगा है, आप उसको अच्छे से घिसके निकाल दें, सिर्फ आपका जो भी दीवार पर hole है, आप उसी भर का छोड़ें, बाकी area का आप इसे घिसके निकाल दें, अच्छे से, जैसे कि आप यहाँ द बहुत ही फाइदा रहता है, friend, आपकी दीवार smooth ही दीखती है, जब आपका घिसाई का काम हो जाए, रेगमार का काम हो जाए, शंडिंग का काम हो जाए, आप इसे cotton कपड़े से अच्छे से साफ कर दें, friend, साफ करने का benefit यह होता है, कि धिकवार पर जो भी धूल मिट्टी ह वो अच्छे से cotton कपड़े में आ जाती है, साफ हो जाती है, जो की जाडू से साफ होने वाली नहीं होती है, इसलिए हमें cotton कपड़े का यूज करना पर परता है, friend, आगे का process यह है, कि आपको इस पर प्राइमर लगाना है, प्राइमर आप जहाँ पर रिपेर किये हैं, वहा आप इसे रिपेर की जगह पे फायदा यह रहेगा, आप पूरी दीवार पर लगा देंगे प्राइमर को, तो जादा ही बेटर रहता है, friend, आपको प्राइमर बोकिसम के मिलेंगे, एक bakal primer मिलेगा और एक water primer मिलेगा, दोनों प्राइमर में से आप कोई भी रख सकते हैं प् पहले से लगा हुआ है तो आप कोशिज करें ओयल प्राइमर लगाने को अगर आपकी दीवार पर सेम वालिटी लगा हुआ है और आपको सेम वालिटी का पेंट करना है तो आप वाटर प्राइमर भी यूज कर सकते हैं यहाँ पर जो हम आपको बता रहे हैं यहाँ same quality है पहले से royal हो रखा है जिस पर हमें royal ही paint करना है इसलिए हमने यहाँ पर oil primer ना use करके हमने यहाँ पर water primer use किया हुआ है जब आपका ये प्राइमर सूख जाए तीन से चार घंटे इसे सूखने का मौका देना चाहिए जब आपका ये वाटर प्राइमर सूख जाए तो आता है नंबर टॉप कोट का फ्रेंड सीधे सॉट कोट में हम आपको बता दे नंबर आता है, आपका royal paint करने का, so friend, इस paint में आप color choice कर सकते हैं, जो आपके, जो भी color आप choice करेंगे, आप computer से भी बनवा सकते हैं, आगर आप बना सकते हैं, तो घर पे आप हाथ से भी बना सकते हैं, friend, ये paint white आता है, इसमें friend पाणी आपको mix करना होता है 35 से 45 परसेंट तक आप इसमें पाणी mix कर सकते हैं इसको friend करने के लिए आपको एक roller की जरूरत परती है अगर आप 800 नंबर का roller जो हम use कर रहे हैं अगर आप ये use करते हैं तो ज़्यदा ही बिर्तर है नहीं तो आपको 720 नंबर का स्पॉंच वाला रोलर आता है, आप वो भी यूज़ कर सकते हैं, अगर आप ये रोलर यूज़ करते हैं, तो आपको हमें कमिट करने की जरूरत नहीं पड़ेगी, क्योंकि बाकी रोलर में निसान आ जाता है, सूखने पर जोइंट नजर आता है, जो कि इस रोलर में आपको जोइंट का निसान नहीं मिलेगा, आपका एकदम पेंट परफेक्ट आएगा, ये पेंट जब भी जब आपका फर्स्ट कोट लग जाए, सेकेंड कोट करने के लिए आप इसे छोड़ दें, चार से पाँच घंट सूखने के लिए, उसके बाद ह आप इस पर डबल कोट लगा सकते हैं, सेकेंड कोट लगा सकते हैं, अगर आपको काम करते वक्त कोई प्राबलम आ रही है, या फिर आपको कोन से पेंट की जानकारी चाहिए, आप हमें कमिट कर सकते हैं, हम आपको उस पेंट की जानकारी वीडियो के माध्यम से दे सकते है फ्रेंड जब आपका फास्ट कोट सूख जाए, तीन से चार घंटे हो जाए, तो फिर एक बार आपको फिर से सेंडिंग करनी होगी, 320 नमबर रेगमार से, इससे क्या बेनिफिट होता है, फ्रेंड हाथ लगाने पर जो भी बाबरी रहती है, वो मुलायम हो जाती है, कट जात है, अगर आप सेंडिंग करते हैं, 320 नमबर रेगमार से, बहुत ही हलका हलका लगाना होता है, फ्रेंड आप इसको लगाने कोशिस करें, ये रेगमार लगाने के बाद सेंडिंग करने के बाद, जब फाइनल कोट आप लगा देंगे, सूखने के बाद, आप जब इस पर आप ध्यान रखे, कोई कोई कलर नीचे ऐसे होता है, डार्क कलर आपको ज़्यादा कोट भी लगाना पड़ सकता है, तीन से चार कोट भी लगाना पड़ सकता है, फ्रेंड अगर कलर लाइट है, आपको लाइट कलर करना है, तो आपका दो कोट में काम हो जाएगा, अगर आपको color change करना होता है तो 3-4 code भी लग जाता है फिर भी फ्रेंड अगर इस वीडियो में कोई problem आ रही है जो बात आप नहीं समझ पाए हैं आप हमें commit करें हम आपको reply अवस्य करेंगे फ्रेंड इस बात का ध्यान रखे जब भी आप final quote कर रहे हो royal pen का उससे पहले आप एक बार sending 320 नंबर रेगमार से जरूर कर ले 320 नंबर का रेगमार मारने से benefit ये होता है कि आपकी दीवार छूने से बहुत ही मूलाए महसूस होती है final करने के बाद यहाँ friend second quote start हो चुका है इसे पहले हमने sending कर चुके है friend ये paint interior के लिए है आप इसे सिर्फ अंदर ही कर सकते हैं बाहर के लिए अगर आपको वीडियो देखना है तो हमारे इस वीडियो के section में जाए channel पर जाए पहले फिर वीडियो section पर जाए आपको बहुत सारी वीडियो मिलेगी paint की अच्छी अच्छी जानकारी मिलेगी आप वहाँ से देख सकते हैं design की देखना हो ता आप वीडियो section में जाए आप design की भी वीडियो देख सकते हैं अगर आपके घर में सिलन की प्राबलम है आपको वो भी वीडियो मिल जाएगा फिर भी अगर कोई किसी भी paint की जानकारी चाहिए हो जो हमने अभी तक नहीं डाले हुए हैं आप हमें commit करें हम आपकी help जरूर करेंगे reply करेंगे और उस paint की हम वीडियो आपको बना कर आप तक जरूर पहुँचाएंगे friend आपको ये हमारा वीडियो कैसा लगा आपको ये हमारी जानकारी कैसे लगी अगर अच्छी लगी हो तो like करना अगर आप अभी तक हमारे इस channel को subscribe नहीं किया है आप नए हैं तो हमारे इस channel को subscribe कर ले friend यदि आपकी दीवार पर royal हो रखा है पहले से आप repair पर primer लगा कर सकते हैं यदि आपकी दीवार पर same quality नहीं है तो आप wall putty करके smooth बना कर primer लगा कर कर सकते हैं या फिर आप primer लगा के भी कर सकते हैं friend आज के लिए बस इतना ही next video में फिर मिलेंगे एक और नए paint के साथ नए जानकारी के साथ तब तक के लिए जय हिंद जय भारत thanks for watching my friend